सबसे पहले डिस्पेले पे आप लाइप प्रूब देख सकते हो 5 अप्लिकेशन पे आमारा 33,000 रुपय का लोन बिना किसी सिविल स्कोर के अप्रूब हो चुका है और एक क्लिक के अंदर ये पैसा आमारे बैंक एकाउंट बे भी आ जाएगा यहाँ पर लोन का अमारा भरने के लिए आपको 3 महीनों से लेके 36 महीनों तक का टाइम पिरेट दिये जाता है आपका जो लोन है उसपे आपसे साल का 24 परसंट का इंटरेस्ट रेट यहाँ पर लगाया जाता है और साथ में जितने रुपे का लोन आपका एप्रूब होता है उसमें 2% का प्रोसेसिंग चार्ज काट के आपके बैंक एकाउंट में पैसा बेजा जाता है यहाँ आपन लोन अप्लाई करने का प्रोसेस कंप्लीट डिजिटल है दो मिनेट के अंदर आपका लोन एप्रूब हो जाता है और यह जो 5 अप्लिकेशन है यह RBI NBFC एप्रूब अप्लिकेशन है सो अगर आपको लोन अप्लाई करना है तो इस वीडियो को सुरू से लेके एंड तक देखेगा क्योंकि कुछ लोग लोन अप्लाई करते समय कुछ गलतिया कर देते हैं जिस कारण से उनका लोन डिरेक्टली रिजेक्ट हो जाता है सो चलिए अब इस वीडियो को फटाफ़र से स्टार्ट कर लेते हैं अभी दोस्तों आपको 5 अप्लिकेशन से लोन अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले Google Play Store से 5 इंस्टेंट परसनल लोन एप को डाउनलोड कर लेना है इस अप्लिकेशन का डाउनलोड लिंक मैंने आपको वीडियो के नीचे डिस्टेंट बॉक्स में भी दे राखा है उस पर क्लिक करके भी आप 5 अप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं application को download करने के बाद आप simply application को यहाँ पर open करेंगे, उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का interface खुल करके आ जाएगा, यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना mobile number बरना है, जिस भी number से आप यहाँ पर loan apply करना चाहते हैं, एक बात का ध्यान रखेंगे, कि कोशिस आप कीजिए आप यहाँ पर वही mobile number बरें, जो आपके अधार card and pen card से link हो, दूसरा mobile number भी भर सकते हैं, लेकिन अगर अधार pen से link mobile number बरेंगे, तो application approve होने का chance ज्यादा हो जाता है, तो यहाँ पर mobile number बरने के बाद यहाँ पर इस box पे आप टिक करेंगे, और उसके बाद यहाँ पर continue वाले option को select करेंगे, उसके बाद आपके mobile phone में जितने सारे Google accounts login होंगे, आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, आप यहाँ पर जो भी email देना चाहते हैं, उस वाले email को आपको यहाँ से select कर लेना है, next page में आप से कुछ permissions मांगे जाएंगे, तो basically यहाँ पर आपको नीचे आ आ जाएगा, तो okay, got it वाले option पर यहाँ पर क्लिक करना है, next page में आपको अपने अरार कार्ट के हिसाब से नाम बरना है, सबसे पहले यहाँ पर आप first name डालेंगे, यहाँ पर आप last name डालेंगे, अगर आप तो कोई middle name है, तो आप first name के अंदर include कर सकते हैं, तो उसके बाद next वाले बटन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको अपना date of birth select करना है, तो select date of birth वाले option पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपकी सामने calendar खुले दर के आ जाएगा, यहाँ पर आप चाहे तो अपने date of birth को complete fill कर सकते हैं, या फिर नीचे calendar में से भी आप यहाँ पर select कर सकते हैं सबसे पहले आपको अपना month select करना है, यहाँ पर date select कर लेना है, यहाँ पर date of birth का आप year यानी साल select कर लेंगे, यहाँ उसके बाद यहाँ पर आपको एक arrow का icon मिलेगा, इस पर आप click करेंगे, next page में आपको अपना employment type select करना होता है, अगर आप कोई job करते हैं, आप salary को select then arrow वाले button पर click करेंगे, अभी आपने जो details बार आए, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, इसे एक बार आपको confirm करना है, इस वाले box पर tick करके नीचे save and proceed पर click करना है, अभी आपका 5 application पर account create हो चुका है, यहाँ पर आपको अपना profile complete करना होगा, so complete profile वाले option पर click करें उसके बाद next page में इस वाले box में आप महीने में जितने पैसे कमा लेते हैं, वो amount आप यहाँ पर fill करेंगे, minimum आपको कम से कम 15,000 भरना ही पड़ेगा, एड़ उसके बाद यहाँ पर okay बटन पर click करेंगे, उसके बाद next page में आप महीने में कितना पैसा कमाते हैं, वो amount आपको यहाँ पर fill करना है, then tick वाले option पर click करना है, और उसके बाद confirm income वाले option पर click करेंगे, then next page में यहाँ पर आपको अपना work address fill करना है, अगर आपने salary select किया है, then यहाँ पर company का नाम and company का complete address आप fill करेंगे, वहीं अगर आपने self-employed या फिर business select किया है, तो यहाँ पर आप अपने business का नाम डाल देंगे, या फिर profession का नाम डाल देंगे, and यहाँ पर complete address fill करेंगे, pin code and city select करेंगे, and उसके बाद save employer details पर click करेंगे, then उसके बाद यहाँ पर आप से दोबारा से address मांगा जाएगा, तो जहाँ पर भी आप अभी fill हाल रहते हैं, वह अपना address complete यहाँ पर fill कर सकते ह या फिर आप अपना अधार काड़ वाला permanent address fill करेंगे, then save current residence address पे click करेंगे, उसके बाद फिर से आपको इन सारे details को एक बार match करना है, and नीचे save and proceed पे click करना है, then आपको यहाँ पर अपने monthly income को verify करके, confirm income पे यहाँ पर click करना है, फिर यहाँ पर address details को दोबारा से एक बार match कर exact कितने रुपे का loan मिलेगा, वो आपको आगे बताया जाएगा, यहाँ पर आपसे bank statement upload करने के लिए बोला जाता है, तो अगर आप bank statement देना चाहते हैं, तो continue to provide bank statement पे click करेंगे, वह अगर आप bank statement नहीं upload करना चाहते हैं, तो I will do it later पे click करेंगे, मेरा मानिएगा तो आप यह options दिखाया जाएंगे, सबसे पहला online method है, जिसमें आपको net banking login करना होगा, और आपका bank statement automatic net banking से fetch कर लिए जाएगा, और दूसरा अगर आपने पहले से bank statement download कर रहा है, तो दूसरे option upload PDF for the option पे click करके अपने bank statement को upload कर सकते हैं, तो जैसे ही आप इस process को complete कर लेते हैं, next page में आपको exactly कितने रुपे का loan का limit मिला है, वो amount आपको यहाँ पर दिखने को मिल जाता है, जैसे कि मेरी case में मुझे 15,000 रुपे का loan का limit मिला है, इस amount को bank में transfer करने के लिए सबसे पहले हमें KYC complete करना होगा, so complete KYC वाले option पे click करेंगे, and next page में KYC complete करने के लिए हमें अपने mobile के front camera से अप पी नहीं पहनना है, उसके बाद यहाँ पर आपसे KYC के लिए एक document upload करने के लिए बोला जाता है, so यहाँ पर अधार OTP verification वाले option को आप select करेंगे, फिर next page में यहाँ पर आपको अपना complete अधार card का number fill करना है, and इस box में आपको एक security code दिख रहा होगा, same to same इस वाले code को आप आपको इस वाले box में fill करना है, and उसके बाद यहाँ पर आपको इस वाले box पर tick करके नीचे request OTP पर click करना है, next page में आपके अधार card से link mobile number पर OTP send के जाएगा, OTP आप verify करेंगे, and उसके बाद आपका जो अधार card है, automatic यहाँ पर upload हो जाएगा, then उसके बाद last page में आप जिस bank details पर click करेंगे, then उसके बाद यहाँ पर आपको अपने account के साथ auto debit set करना है, ताकि हर मही ने आपका जो EMI का पैसा है, आपका bank account से automatic cut हो जाए, तो उसके लिए आपको यहाँ पर setup online का option मिलेगा, इसके आप एक बाद click करेंगे, and उसके बाद next page में आपको अपने net banking का details user ID password login कर लेना है, अगर आपके पास internet banking नहीं है, तो अगले page में आप अपने ATM card का details में fill कर सकते है, and उसके बाद automatic आपका जो auto debit है, वो set हो जाएगा, and आपका जो loan का पैसा है, आपका bank account में कुछ देर के अंदर transfer कर दे जाएगा, and हर महीने आपका EMI इसी वाले bank account से cut जाएगा, अभी तक हमने आपको 5 application से loan apply करने से लेके bank account में पैसे transfer करने तक का पूरा सफर इस वीडियो में discuss कर दिया है, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो वीडियो को like, share, इस पर comment कीजेगा, and channel को subscribe कर लिजेगा,